नेपाल NPL ने भारत के प्लेयर को खरीदा है, जबकि आईपीएल ने एक भी नेपाली प्लेयर को नहीं खरीदा, केवल एक बार संदीप लामिछाने को खरीदा था, जबकि नेपाल के पास में तीन चार प्लेयर ऐसे हैं जो आईपीएल खेल सकते हैं। पहले इस छोटी सी वीडियो क्लिप को देखिए, फिर आगे बात करेंगे।
एक ग्राउंड से एक को नया खिलाड़ी पैदा भइल है, nepal premier league में सिलेक्शन भइल है, ओकरे बारे में बात करिए। आइए बात करिए जाता है, क्या नाम है आपका?
शुभम पांडे।
शुभम, क्या करते हैं आप क्रिकेट टीम में?
मैं ऑलराउंडर हूँ, बॉलिंग बैटिंग दोनों करता हूँ।
क्या लगता है शुभम, अभी एक खिलाड़ी आपके बीच से nepal premier league खेलने गया है, तो कैसा लग रहा है आप लोगों को, अपने मन में कितना हौसला मिल रहा है?
तो बहुत ही खुशी की बात है कि हम लोग एकेडमी से एक भैया गए हैं करण साहनी, तो खुशी की बात है ये कि नेपाल में जाके खेल रहे हैं।
क्या लगता है कि करण nepal premier league में गए हैं, इसके बाद वो आईपीएल तक जा, जा सकते हैं?
आईपीएल तक जा सकते हैं और इंटरनेशनल भी खेल सकते हैं।
भैया बड़ा खुशी की बात बा कि महाराजगंज के ग्राउंड से, महाराजगंज की मिट्टी से और नेपाल तक प- अब पहला सफलता मिलल बा ये टीम में कोच के कि इनकर सिखावल लड़का nepal premier league लीग में सिलेक्शन भइल बा, खेले जाता ना।
बताया जा रहा है कि NPL लुम्बिनी की तरफ से महाराजगंज के एक इंडियन आदमी का सिलेक्शन हुआ है और ये बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन आईपीएल में नेपाली प्लेयरों का सिलेक्शन न होना ये बहुत ही गलत बात है, जबकि नेपाल की तरफ से दीपेंद्र सिंह एरी 100% आईपीएल खेल सकते हैं, क्योंकि इनका स्ट्राइक रेट 146 का है, एवरेज उनचालीस की है टी ट्वेंटी मैचों में। यानी कह सकते हैं कि दीपेंद्र एरी का जो टी ट्वेंटी में रिकॉर्ड है वो बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड है और आईपीएल खेलने के लिए या world में किसी भी टीम की तरफ से खेलने के लिए ये रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है। फिर भी दीपेंद्र एरी का सिलेक्शन आईपीएल में नहीं हुआ। जवाब में नेपाल की तरफ से देखेंगे तो सुनने में आ रहा है कि दो तीन प्लेयर इंडिया के NPL में खेलेंगे। ये आपने वीडियो में भी देखा होगा कि महाराजगंज बिहार के लोग कुछ खुशी जाहिर कर रहे हैं कि उन, उसका सिलेक्शन नेपाल NPL में हुआ। सोचने वाली बात है कि आईपीएल 2008 में शुरू हुआ, यानी सोलहवां सत्रहवां सीजन चलेगा आईपीएल का, और अभी तक संदीप लामिछाने को छोड़ के एक भी नेपाली का सिलेक्शन नहीं हुआ आईपीएल में। जबकि आप देखते हैं आईपीएल में South Africa, England, New Zealand, West Indies, Australia जैसे बहुत सारे देशों का सिलेक्शन हुआ है, लेकिन नेपाल का सिलेक्शन न होना आईपीएल में ये एक दुखद बात नजर आ रही है, क्योंकि हमने आईपीएल के प्लेयर भी देखे, नेपाल के प्लेयर भी देखे और हम बिल्कुल दावे के साथ में कह सकते हैं कि नेपाल के पास में औरों को चलिए हमने छोड़ भी दिया तो कम से कम एक प्लेयर तो ऐसा जरूर है जो आईपीएल खेलने में पूरी तरीके से सक्षम है। दीपेंद्र सिंह एरी, आप रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए आईपीएल के प्लेयरों के, दीपेंद्र सिंह एरी के, तो आपको पता लग जाएगा कि दीपेंद्र एरी 100% आईपीएल को क्वालिफाई करता है, फिर भी आईपीएल में सिलेक्शन नहीं हुआ। कुछ लोग तर्क दे रहे हैं कि आईपीएल बहुत महंगा गेम है और NPL बहुत सस्ता गेम है। देखिए दोस्तों, महंगा सस्ते की बात नहीं है, बात है ऑडियंस की और देश की जनसंख्या की। नेपाल की जनसंख्या 3 करोड़ लगभग, भारत की जनसंख्या 145 करोड़, 48 गुना ज़्यादा जनसंख्या है भारत की। तो ऑडियंस भी ज़्यादा आएगा तो पैसा भी ज़्यादा होगा। तो ये तर्क देना बेवकूफ़ी होगी कि आईपीएल महंगा है, NPL सस्ता है। लेकिन इस बात से हमें काफ़ी खुशी है कि नेपाल ने भारतीय प्लेयर का सिलेक्शन किया और इस बात से हमें काफ़ी नाराज़गी है कि आईपीएल ने किसी भी नेपाली प्लेयर को नहीं खरीदा।